Hey guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में मैं Princess Cut Kurti की कटिंग और स्टिचिंग बतलाऊंगी। तो ये हमारी मेन फैब्रिक है, इसे पहले हम खोल के आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, ये वर्क वाली है, ये हमारी फ्रंट में आएगी। तो सबसे पहले हम बैक पार्ट को कटिंग करेंगे। तो इसे पहले हम खोल के सीधा कर लेंगे और यहाँ से देखिए हम पहले नापेंगे कि हमें कित कपड़े किस प्रकार और कितना फोल्ड करना है। तो आपकी जितनी भी हिप है उससे चार से डिवाइड कर दीजिए और दो इंच यहाँ पे हम एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ पे हमारी हिप है बयालीस इंच, तो उसका आधा, उसका फोर्थ भाग हो जाता है यहाँ पे साढ़े दस इंच। तो साढ़े दस में और दो इंच हम प्लस करके लेंगे। यहाँ पे इस प्रकार हम निशान लगा लेंगे पूरे में और इस निशान से देखिए हम इसे यहाँ से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे फोल्ड करके इसे हम बिछा लेंगे। अब यहाँ से देखिए नीचे हम एक सीधी निशान लगाएंगे, जो हमारे कपड़े आड़ी तिरछी रहती है वो हमारी सीधी हो जाएंगी। अब इस निशान से ऊपर की तरफ हम दो इंच पे निशान लगाएंगे। ये हमारी फोल्ड के लिए है, आप चाहे तो डेढ़ इंच पे भी निशान लगा सकते हैं। अब इस निशान को हम यहाँ से सीधी कर लेंगे। अब इस निशान से देखिए हमें कुर्ती की लंबाई निकालनी है। जितनी भी आपकी कुर्ती की लंबाई है आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ ले सकते हैं। मेरी यहाँ पे कुर्ती की लंबाई 43 इंच है, तो यहाँ पे हाफ इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा लेंगे और यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे। आर्मोल के लिए यहाँ पे सात इंच पे निशान लगाएंगे और कमर की लंबाई यहाँ पे तेरह इंच है तो साढ़े तेरह इंच पे निशान लगाएंगे। और हिप की लंबाई है यहाँ पे तेईस इंच, तो साढ़े तेईस इंच पे यहाँ निशान लगा के सारे निशान को हम यहाँ पे सीधी कर लेंगे। सभी में निशान लगने के बाद अब यहाँ शोल्डर पे निशान लगाएंगे छः इंच पे। अब इस साइड से देखिए चेस्ट का यहाँ पे चौथा भाग लेंगे। जितनी भी आपकी चेस्ट है उसका चार से डिवाइड कर देंगे और दो इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा लेंगे। कमर का भी चार से डिवाइड करने के बाद यहाँ पे दो इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे। और हिप भी आपकी जितनी है हिप को उससे चार से डिवाइड करने के बाद यहाँ पे दो इंच हम एक्स्ट्रा ले लेंगे। अब ये देखिए ये जितनी हमारी आ रही है नीचे उसी के बराबर यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे और इस निशान को देखिए हम सभी को मिला लेंगे। ये हमारी फिटिंग वाली सिलाई हो गई है और जो एक्स्ट्रा है ये हमारी मार्जिन हो गई। सभी निशानों को हम यहाँ पे मिला लेंगे। अब इस निशान को देखिए यहाँ से हम सीधी कर लेंगे और यहाँ से देखिए डेढ़ इंच पे हम निशान लगाएंगे और यहाँ पे आर्मोल की गोलाई दे देंगे।
अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसकी बैक पार्ट की कटिंग हो गई है। अब हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो उसके लिए देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे जो हमारी कमर और हिप थी वहाँ पे हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे। अब हमें फ्रंट पार्ट की कटिंग करनी है, तो इस पार्ट को सबसे पहले साइड कर लेंगे। अब फ्रंट पार्ट के लिए देखिए ये हमारी वर्क कपड़े में ही है। अगर ये पट्टी अलग से लगी रहती है तो इसे आप निकाल के अलग से जोड़ सकते हैं। मेरी यहाँ पे फैब्रिक में ही जोड़ी हुई है। अब इस पट्टी को देखिए सेंटर से हम फोल्ड करेंगे, बराबर इसको करते हुए यहाँ पे इसी कपड़े को बिछा लेंगे। अब बैक पार्ट को लेंगे, इसके ऊपर रखेंगे, बराबर रखेंगे इसके ऊपर। अब इसमें हमें देखिए फ्रंट पार्ट में थोड़ी सी चेंजेस करनी है। सभी तरफ से हम इस निशान को हम आगे की तरफ बढ़ा लेंगे, कमर की तरफ और हिप की तरफ, और नीचे सभी साइड से हम इस लंबाई को थोड़ा बढ़ा लेंगे। अब देखिए जो बैक पार्ट जो हमारी कटिंग हुई है वहाँ से हम इसे फ्रंट पार्ट में निशान को लगा लेंगे। पूरे में यहाँ पे एज it is हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे। अब साइड से हमें थोड़ी सी चेंजेस करनी है, तो बैक पार्ट को हम हटा देंगे। अब यहाँ से देखिए हम पहले आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो जो हमारी आर्मोल थी सेवन इंच, उसे हम बॉक्स बना के हाफ इंच अंदर की तरफ यहाँ फ्रंट आर्मोल की गोलाई दे देंगे। अब देखिए कमर की साइड से, सॉरी चेस्ट की साइड से हम एक इंच बढ़ाएंगे और कमर की साइड से भी एक इंच, यानी सभी तरफ से हम एक एक इंच हम यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़े को ले लेंगे। यहाँ पे एक एक इंच पे निशान लगा लिए हैं और इस निशान को हम सीधी कर लेंगे। एक इंच हमने यहाँ पे क्यों बढ़ाया है ये मैं आपको बाद में बताऊंगी।
कटिंग करने के टाइम में जो हमने फ्रंट आर्मोल की गोलाई दी थी उसकी हम कटिंग नहीं करेंगे। तो देखिए फ्रंट पार्ट की हमने यहाँ पे कटिंग कर ली है।
अब देखिए इसमें हमें प्रिंसेस कट का शेप देना है, तो ऊपर से हम टक्स पॉइंट लेंगे ग्यारह इंच, हाफ इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे, साढ़े ग्यारह इंच पे निशान लगाएंगे। अब यहाँ से देखिए चार इंच पे हम यहाँ निशान लगाएंगे। अब नीचे की तरफ देखिए हम एक्स्ट्रा एक इंच बढ़ा करके लेंगे, पाँच इंच पे निशान लगाएंगे। आप चाहे तो स्ट्रेट भी ले सकते हैं, पर थोड़ी सी तिरछी यहाँ पे शेप अच्छी दिखती है। अब यहाँ से आर्मोल की तरफ से शेप पट्टी की सहायता से यहाँ पे शेप दे देंगे इस प्रकार। देखिए अब यहाँ से क्या करना है, इस पॉइंट से नीचे जो हमने पाँच इंच का निशान लगाया उस निशान को हम मिला देंगे।
अब इस निशान से देखिए हमें इसकी कटिंग करनी है। सही से यहाँ पे गोलाई देते हुए इसकी हम कटिंग कर देंगे। यहाँ देखिए इसकी कटिंग हो गई है। देखिए कुछ शेप इस प्रकार से आई है। अब इस वाले पार्ट को देखिए, इसके ऊपर हम इस प्रकार हाफ इंच चढ़ा करके रखेंगे। तो जो हमने एक इंच जो एक्स्ट्रा ली थी वो इसमें कवर हो जाएगी। अब जो हमने फ्रंट आर्मोल की गोलाई दी थी उसे देखिए इस प्रकार हम यहाँ पे बराबर में मिलाते हुए यहाँ पे गोलाई दे देंगे। अब इसकी हम कटिंग करेंगे। अब ये जो हमारी जो पॉइंट थी वहाँ से हम दोनों साइड में कट लगा लेंगे। सिलाई लगाने के टाइम में ये दोनों कट हमारी आमने सामने मिलनी चाहिए।
अब देखिए स्लीव यहाँ पे नॉर्मल जैसे कटिंग होती है उसी प्रकार हम यहाँ पे कटिंग कर लिए हैं। अब इसकी स्टिचिंग शुरू करते हैं।
तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, सेंटर वाले पार्ट को यहाँ पे सीधा रखेंगे। अब ये दोनों पार्ट को इसके अगल-बगल रखेंगे इस प्रकार से। अब यहाँ पे हमें पाइपिंग लगानी है, तो उसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे पाइपिंग रेडी करी है। उसे देखिए हम यहाँ पे इसे अटैच करेंगे। तो पाइपिंग की जो साइड है वो ऊपर की तरफ रहेगी और यहाँ से पूरे में यहाँ पे इसे हम अटैच कर लेंगे। अब इसके दूसरे साइड भी हम इस प्रकार पाइपिंग को यहाँ पे इसे हम अटैच कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे पाइपिंग को अटैच कर लिया है। अब इस वाले पार्ट को उल्टा करके रखेंगे और यहाँ से देखिए बराबर रखते हुए यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। जो हमारी पाइपिंग की सिलाई थी उसी के ऊपर हम यहाँ पे सिलाई लगा के इसे कंप्लीट कर लेंगे। इस वाले पार्ट को भी इसी प्रकार हम सिलाई लगा के इसे हम कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे दोनों पार्ट हमारे यहाँ पे अटैच हो गई है। अब पाइपिंग देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ लगी है। अब इसे क्या करेंगे, अब देखिए फोल्ड करके देखेंगे यहाँ पे हमारी कमर और जो चेस्ट है और हिप है जो हमारी बराबर आ रही है कि नहीं। तो जो जितना जो आप पहले नाप लीजिए यहाँ पे जितनी भी आपकी चेस्ट आ रही है यहाँ तक और दो इंच हमारी एक्स्ट्रा आ रही है या नहीं। अगर जितनी भी एक्स्ट्रा आएगी आप कपड़े को वहाँ से काट लीजिएगा। हिप भी हमारी पूरी बराबर ही आ रही है, तो यानी हमारी कपड़े छोटी बड़ी नहीं हुई है। अगर छोटी बड़ी होगी तो एक्स्ट्रा कपड़े की आप कटिंग कर लीजिए। अब यहाँ पे हमें नेक अटैच करना है, तो उसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे नेक रेडी कर रखा है। अब उसे सेंटर में इस प्रकार रखेंगे, यहाँ सिलाई लगा के एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करके इसे हम पलट लेंगे। सेम बैक वाले पार्ट को भी देखिए हम इसी प्रकार कर लेंगे।
देखिए बैक वाले को भी हमने कर लिया है। इसके ऊपर मैंने टॉप सिलाई नहीं लगाई है। अब इसको, इसकी हम क्या करेंगे, शोल्डर अटैच करेंगे। तो इस वाले देखिए जो पट्टी थी उसे खोलेंगे इस प्रकार, जो सेंटर है जो हमारी, वहाँ से जॉइंट से जॉइंट को मिलाते हुए यहाँ पे हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ पे भी दोनों को इस प्रकार बराबर रख के सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है, कितनी फिनिशिंग के साथ हमारे यहाँ पे शोल्डर अटैच हुई है। अब कुर्ते की हम फिटिंग सिलाई लगाएंगे। तो कुर्ते को हम उल्टा करके रखेंगे और इसे बराबर करके पहले इसे बिछा लेंगे। कपड़े को देखिए हमने बराबर कर रखा है। अब इसे क्या करेंगे, जो हमारी दो इंच की जो एक्स्ट्रा मार्जिन थी वहाँ से यहाँ मिलाते हुए यहाँ पे हिप तक सिलाई लगा लेंगे दोनों साइड में। तो देखिए मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब नीचे की साइड में देखिए यहाँ पे हम इस प्रकार फोल्ड करेंगे और यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। बैक वाले में भी इसी प्रकार हम फोल्ड करके यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। इस प्रकार सिलाई लगाते हुए यहाँ पे इसे हम कंप्लीट कर लेंगे। इस साइड भी हम इसी प्रकार सिलाई लगा लेंगे और नीचे की तरफ भी जो हमने दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ली थी उसे भी फोल्ड करके यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। बाद में इसे हम तुरपाई करेंगे। तो देखिए मेरी यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। इसकी तुरपाई हम बाद में कर लेंगे। अब इसकी हमें स्लीव को अटैच करनी है। तो देखिए मैंने यहाँ पे स्लीव ले लिया है। इसकी फ्रंट की जो गहराई है वो भी हमने दे दी है, नीचे बॉटम को भी फोल्ड कर लिया है और जो जितना एक्स्ट्रा हमने मार्जिन लिए थे उसे हम यहाँ पे फोल्ड करके इस स्लीव को अटैच कर लेंगे। तो देखिए मेरी यहाँ पे कुर्ती बन के कंप्लीट हो गई है। फ्रंट और बैक नेक में देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ आई है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए thank you for watching, bye.